हेलो वीवर्स, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे COOK WITH SHEHNAZ। आज हम बनाने जा रहे हैं CHICKEN CHEESE BREAD ROLL। इसके लिए हमें चाहिए दो कप मैदा, एक टीस्पून शक्कर, चार टेबलस्पून मिल्क पाउडर, एक टेबलस्पून ईस्ट, 400 ग्राम उबला हुआ चिकन, दो टेबलस्पून हरे प्याज के पत्ते, आधा कप गाजर श्रेडेड, एक टेबलस्पून स्लाइस ब्लैक ऑलिव, एक मीडियम साइज बारीक कटा हुआ प्याज, एक टीस्पून चिली फ्लेक्स, एक कनौर का क्यूब, एक टेबलस्पून चीज़ स्प्रेड, एक टेबलस्पून क्रीम, 50 एम एल दूध, श्रेडेड चीज़, नमक स्वाद अनुसार। अब हम एक बॉल में मैदा लेंगे, उसमें दूध का पाउडर डालेंगे, उसमें शक्कर डालेंगे, ईस्ट डालेंगे, नमक डालेंगे और थोड़ा सा तेल डाल के उसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अब हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके गुनगुना सा दूध डालेंगे और इसका अच्छा सा एक डो बनाएंगे। आप मैदे की जगह पे गेहूं का आटा भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप आधा मैदा और आधा गेहूं का आटा भी डाल के यूज़ कर सकते हैं। डो हमारा ज़्यादा कड़क भी नहीं होना चाहिए और ज़्यादा नरम भी नहीं होना चाहिए। और ये लीजिए, हमारा डो बनके तैयार हो चुका है। अब हम हमारे डो को एक गीले कपड़े से अच्छी तरीके से ढक देंगे और अब हमारे पूरे बॉल को ढक देंगे और उसे गर्म जगह पे रख देंगे एक से दो घंटे के लिए। अब हम एक फ्राइंग पैन लेंगे, उसके अंदर एक टेबलस्पून तेल डाल के और हमारी कटी हुई प्याज डाल के उसे प्याज को अच्छी तरीके से सौटे करेंगे। जब हमारे प्याज का कलर कुछ इस तरह हो जाएगा तो हम डालेंगे अपने गाजर कटे हुए और उसे भी अच्छी तरीके से सौटे करेंगे उस प्याज के साथ में। अब हम डालेंगे हरे प्याज के पत्ते और उसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हम ये BREAD ROLL की फिलिंग बना रहे हैं, तो आप अपने मनपसंद की कोई भी भाजी इसमें डाल सकते हैं। अब हम इसमें कटे हुए ऑलिव्स डालेंगे और उसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम हमारे बॉइल्ड श्रेडेड चिकन डालेंगे और उसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हमने चिकन उबालने के वक्त उसमें अदरक, लहसुन और नमक डाला था। जब चिकन ठंडा हो गया था तो हम उसके इतने बड़े-बड़े श्रेडिंग कर लिए थे। हमने चिकन का इस्तेमाल किया है, आप चाहे तो मटन का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या मिक्स वेजिटेबल भी डाल सकते हैं या सिर्फ पनीर भी डाल सकते हैं आप। अब हम इसमें डालेंगे चिली फ्लेक्स, कनौर का क्यूब और उसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। हम इसमें नमक नहीं डालेंगे क्योंकि हमने जब चिकन उबाला था उसमें भी हमने नमक डाला था और कनौर के क्यूब में भी नमक रहता है। अगर आपको तेज़ खाना है तो आप उसमें हरी मिर्ची भी कटी हुई डाल सकते हैं।
अब हम इसमें क्रीम डालेंगे और इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें चीज़ स्प्रेड डालेंगे और उसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें दूध डालेंगे और इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अगर आपके पास में चीज़ स्प्रेड नहीं है तो आप चीज़ की स्लाइस या श्रेडेड चीज़ भी डाल सकते हैं। अगर आपके पास में क्रीम नहीं है तो आप दूध की मलाई लेके उसे मिक्सी में ग्राइंड करके वो भी आप डाल सकते हैं। हमें मिक्सचर को तब तक पकाना है जब तक कि उसकी कंसिस्टेंसी थिक और क्रीमी ना हो जाए। ये लीजिए, हमारा मिक्सचर बनके तैयार हो गया है। अब हम इसे निकाल के ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हम ओवन को प्री हीट करेंगे 250 डिग्री सेल्सियस पे। एक से दो घंटे हो चुके हैं और हमारे आटा देखो दुगना हो चुका है। अब हम हमारे हाथों को ग्रीस कर लेंगे और आटे को अच्छे से एक बार वापस से गोंद लेंगे। अब हम हमारे डो को कुछ इस तरह इक्वल पार्ट में काटेंगे। अब हम हमारी एक एक लोई उठाएँगे और उसको अच्छे से उसका गोल गोल पेड़ा बनाएँगे। अब हम हमारा एक आटे का पेड़ा लेंगे, उसे थोड़े से ड्राई आटे में डाल के और उसे इस तरीके से फैला के अब हम उसको अच्छी तरीके से गोल गोल बेलेंगे। आपको आपकी रोटी को ज़्यादा पतला नहीं करना है, उसे थोड़ा सा मोटा रहने देना है, वरना आप इसके अंदर जो फिलिंग करोगे तो वो फट सकती है रोटी और फिलिंग बाहर निकल जाएगा। अब हम हमारा चिकन का मिक्सचर बनाया हुआ रोटी की एक साइड पे रखेंगे। अब हम इसके ऊपर श्रेडेड चीज़ डालेंगे। आप चाहे तो इस रोल को चीज़ में भी बना सकते हैं। अब हम ध्यान से कुछ इस तरह हमारे रोल को एक साइड से फोल्ड करेंगे। ध्यान रहे रोल करते वक्त आपकी रोटी फटने न पाए। कुछ इस तरह हम रोल के एजेस को सिल कर देंगे। अब हम एक छुरी लेंगे और पतले पतले स्ट्रिप्स काटेंगे। अब कुछ इस तरह स्ट्रिप्स को रोल के ऊपर रैप कर देंगे। आप चाहे तो रोल के ऊपर कुछ और भी डिज़ाइन बना सकते हैं। ये लीजिए, हमारे रोल बनके तैयार हो चुके हैं। अब हम उसके ऊपर दूध से ब्रशिंग करेंगे। दूध हम इसलिए लगा रहे हैं ताकि ओवन के अंदर हम जब डालेंगे तो ऊपर की परत उसकी कड़क ना हो जाए। हमने बटर पेपर का इस्तेमाल किया है। अगर आपके पास में बटर पेपर ना हो तो आप बेकिंग ट्रे को अच्छे से ग्रीस कर लीजिए और उसके ऊपर रोल रख दीजिए। और ये लीजिए, हमारे रोल बेक करने के लिए तैयार है। अब हम हमारे रोल को 200 डिग्री सेल्सियस पे 20 से 25 मिनट के लिए बेक करेंगे। बीच-बीच में आप ज़रा खोल के देख लीजिए, अगर आपको लगे कि आपके रोल्स पक चुके हैं तो उसे निकाल दीजिए। ये लीजिए, हमारे रोल बनके तैयार हो चुके हैं। अब हम उसके ऊपर बटर लगाएंगे। बटर हम इसलिए लगाते हैं कि उस पर शाइन आ जाए। चलिए अब हम हमारे रोल को तोड़ के देखते हैं। वाह, कितनी cheesy और जूसी है हमारे रोल अंदर से। और ये लीजिए, हमारे गर्मा गर्म CHICKEN CHEESE BREAD ROLL खाने के लिए तैयार है।
अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए ताकि आपको मेरी सारी रेसिपी सबसे पहले मिले। धन्यवाद।